ctet paper 2 की तैयारी कर रहे हैं और आपका सब्जेक्ट है सोशल साइंस यानी सामाजिक विषय, तो एनसीईआरटी कक्षा 6, 7, 8 की किताबों को पढ़ना जरूरी होता है। अगर आप अभी तक नहीं शुरू किए हैं पढ़ना या आपको किताबें नहीं मिल पाई हैं तो कोई बात नहीं, ये आपके लिए पहला वीडियो अपलोड किया जा रहा है सोशल साइंस का, जिसमें हम कक्षा 6 की किताब सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन के चैप्टर 9 है, इसमें 9 चैप्टर को बिल्कुल पोस्टमार्टम करेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट को आपको बताते हुए चलेंगे। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट को आप नोट्स बना लीजिए, कॉपी पेन उठाइए। 9 चैप्टर है, बहुत ही छोटा वीडियो रहेगा, इसको कंप्लीट देख लीजिएगा, नोट्स जरूर बना लीजिएगा। और अगर आपको नोट्स लेने हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके आप नोट्स को परचेज कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हाँ, ये पहला पार्ट है, अगर इस पर अच्छा रिस्पॉन्स मिला, आप लोगों के लगातार कमेंट आ रहे थे कि सर सोशल साइंस के लिए आप एनसीईआरटी कराइए, तो ये पहला वीडियो है। अगर आपका रिस्पांस अच्छा रहा, आपने इस पर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किए, कमेंट किया, ठीक है, कमेंट भी आप लोग क्या करें, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तब भी, नहीं अच्छा लगता है तो आप फीडबैक दें कि हम कैसे और बेहतर बना सकते हैं। जैसा लाइक और कमेंट आएगा उस तरीके से हम इसका अगला पार्ट जल्द ही अपलोड करेंगे। कक्षा 6 की किताब का पहला चैप्टर आपके सामने, विविधता की समझ। यहाँ पे आपको ये समझना है कि विविधता जो है किस आधार पे हो सकती है। विविधता जो है भाषा के आधार पे हो सकती है, धर्म के आधार पे हो सकती है, पहनावे के आधार पे हो सकती है, खान पान के आधार पे हो सकती है, है ना। कोई दाल रोटी खाता है, किसी को सब्जी रोटी पसंद है तो किसी को पिज्जा पसंद है, कोई कुर्ता पैजामा पहनता है तो कोई शर्ट पैंट पहनता है, और धर्म 8 प्रकार के धर्म है। चलिए बात करते हैं इसके अगले पॉइंट की। लद्दाख के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखे हुए हैं, इससे प्रश्न आपकी परीक्षा में बन सकता है और पूछा भी गया है। लद्दाख जो है जम्मू और कश्मीर के पूर्वी हिस्से में पहाड़ियों में बसा एक रेगिस्तान है। यहाँ पे खेती होने की संभावना कम है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे बारिश नहीं होती। यहाँ इलाका हर वर्ष लंबे समय तक बर्फ से ढका रहता है। लद्दाख में पीने के पानी के लिए लोग गर्मी के महीने में बर्फ पिघलने का इंतजार करते हैं और उसी पर निर्भर रहते हैं, मतलब इतनी पानी की किल्लत है, ऐसा एनसीईआरटी में कहा जा रहा है। लद्दाख के लोग एक खास किस्म की भेड़ पालते हैं। उस भेड़ से क्या इनको लाभ होता है? तो उस भेड़ से जो ऊन मिलती है उससे ये पश्मीना शाल बनाते हैं। पश्मीना शाल बहुत गर्म होती है। आपने अगर ईवीएस पढ़ा है कक्षा 3, 4, 5 की, तो उसमें भी हमने आपको पढ़ाया है कि पश्मीना शाल जो है इसको बनने में 250 घंटे का समय लगता है, एक साल 6 स्वेटर के मुकाबले बराबर होती है। पश्मीना ऊन की प्राप्ति इसी भेड़ से होती है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये मुख्यतः कहाँ बुनी जाती है? तो ये जम्मू कश्मीर में। लद्दाख व्यापार के लिए एक अच्छा रास्ता माना गया है क्योंकि यहाँ कई घाटियां हैं। घाटियों से ही गुजर करके मध्य एशिया के काफिले उस इलाके में पहुंचते थे जिसे आज तिब्बत कहते हैं। तो तिब्बत के बारे में यहाँ पे कुछ फैक्ट और भी हैं। लद्दाख को छोटा तिब्बत कहते हैं, ये प्रश्न पूछा जा चुका है। लद्दाख के रास्ते ही बौद्ध धर्म तिब्बत में पहुंचा, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तिब्बत का एक ग्रंथ है जिसका नाम है केसर सागा। ये लद्दाख में काफ़ी प्रचलित है। वहाँ के स्थानीय मुसलमान और बौद्ध दोनों ही लोग इसको गाते हैं और इस पर नाटक भी खेलते हैं। केरल भारत के दक्षिणी पश्चिमी कोनों में बसा हुआ राज्य है। एक तरफ समुद्र से, दूसरी तरफ ये पहाड़ियों से घिरा हुआ है। मैप में अगर आप देखेंगे तो सबसे कॉर्नर पे छोटा सा हिस्सा जो है ये केरल है। केरल के पहाड़ियों पर विविध प्रकार के मसाले जैसे काली मिर्च, लौंग, इलायची आदि उगाए जाते हैं, इसलिए इसको मसालों का बगीचा भी कहा जाता है। इन मसालों के कारण क्षेत्र व्यापारी मतलब व्यापारियों के लिए बहुत ही आकर्षण है। ठीक है, ध्यान देने योग्य बात है ये कि सबसे पहले अरबी और यहूदी व्यापारी केरल आए, तो ये आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। ईसा मसीह के धर्मदूत संत थॉमस 2000 वर्ष पहले यहाँ पे आए थे। तो अगर आपसे ये प्रश्न पूछ ले कि भारत में ईसाई धर्म लाने का श्रेय किसको जाता है, तो संत थॉमस को जाता है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। इब्न बतूता का नाम आपने सुना होगा, करीब 700 साल पहले यहाँ आए। अपने यात्रा वृत्तांत में मुसलमानों के जीवन का विवरण देते हुए लिखा कि मुसलमान समुदाय की यहाँ बड़ी इज्जत थी। केरल में मनाए जाने वाले त्यौहार ओणम का एक विशेष आकर्षक आकर्षण है, वो क्या है, नाव प्रतियोगिता होती है यहाँ पे। वास्को डिगामा पानी के जहाज से यहाँ पहुंचे तो पुर्तगालियों ने यूरोप से भारत तक का समुद्री रास्ता जाना। मतलब वास्को डिगामा जब भारत आए पानी के जहाज से तो पता चला, मतलब खोज हुई कि भारत तक एक समुद्री रास्ता भी जाता है यूरोप से। तो ये खोज किसके द्वारा हुई, वास्को डिगामा के द्वारा। चीन के व्यापारी भी केरल आए। यहाँ पर मछली पकड़ने के लिए जो जाल इस्तेमाल किए जाते हैं उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम कहते हैं चीना वाला कहते हैं, और ये चीनी जालों से बिल्कुल मिलते जुलते हैं। तलने के लिए जो बर्तन इस्तेमाल किया जाता है उसको हम चीना चटी कहते हैं। केरल की उपजाऊ जमीन और जलवायु चावल की खेती के लिए बहुत उपयुक्त है और यहाँ के अधिकतर लोग मछली चावल ही खाते हैं। कहाँ, केरल के लोग। ध्यान देने योग्य बात यह है कि नेहरू की एक किताब थी डिस्कवरी ऑफ इंडिया, जिसको आप कह रहे हैं यहाँ पे भारत की खोज। इसमें यह लिखा इन्होंने कि भारतीय एकता कोई बाहर से थोपी हुई चीज़ नहीं है। रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा रचित राष्ट्रगान भी भारतीय एकता के लिए एक अभिव्यक्ति है। अध्याय दो की अगर हम बात करें तो इसमें कहा जा रहा है विविधता एवं भेदभाव। संसार में कुल कितने धर्म हैं, तो मुख्य आठ धर्म हैं। भारत में उन आठों धर्मों के अनुयायी मानने वाले रहते हैं। 1600 से ज़्यादा भाषाएं बोली जाती हैं जो लोगों की मातृभाषाएं हैं। साथ ही साथ 100 से ज़्यादा नृत्य किए जाते हैं। यहाँ से प्रश्न आपसे पूछ सकता है कि नीचे दिए गए विकल्पों में से सही कथन को पहचानिए। दे देगा संसार में दस मुख्य धर्म है, उत्तर वो ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। 1600 से ज़्यादा भाषाएं बोली जानी इतनी होती हैं, ये सही हो जाएगा। मान लिया अगर दे दे यहाँ पे कि बीस बीस तरह के नृत्य किए जाते हैं, दस तरह के, तो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या है, सौ से ज़्यादा तरह के नृत्य किए जाते हैं। मुसलमान अपनी गरीबी के कारण लड़कियों को स्कूल तो नहीं भेज पाए, लेकिन मुसलमानों में ये आम रूढ़िबद्ध धारणा है कि वे लड़कियों को पढ़ाने में रुचि नहीं लेते। ये हम नहीं कह रहे हैं, अगर कोई इस धर्म का व्यक्ति इस वीडियो को देख रहा है तो भैया ये हम नहीं कह रहे हैं, ये एनसीईआरटी में ऐसा लिखा है तो हम आपको पढ़ा रहे हैं, ठीक है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान के पिता एवं दलितों के सबसे बड़े नेता के रूप में भी जाना जाता है। भीमराव अंबेडकर को भेदभाव का अनुभव कब हुआ? तो 1901 में हुआ। नौ साल के तब थे, तब इनके साथ क्या हुआ, स्टेशन मास्टर ने इनके साथ भेदभाव किया, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखिएगा। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य, पता नहीं क्यों राज्य ही निकलता मुझसे। भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है जहां लोग बिना भेदभाव के अपना धर्म का पालन करते हैं। संविधान का पहला पृष्ठ जिसमें स्पष्ट कहा गया है कि भारतीयों को समान स्थान और समान अवसर प्राप्त हैं। खून के गीत का संबंध किस कांड से है? तो जलियांवाला बाग कांड से है। अध्याय तीन, सरकार क्या है? तो हमारी न्यायालय भी सरकार का ही अंग है। यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि लोकतंत्र के समान राज्यतंत्र में राजा या रानी को अपने निर्णय के आधार नहीं बताने पड़ते और अपने निर्णयों की सफाई देनी पड़ती है। मतलब ये हुआ, पहले क्या होता था, राजा वाली प्रथा थी, अब क्या है, लोकतंत्र है। लोकतंत्र की खास बात क्या है कि लोग अपने लोगों के पास अपने नेता चुनने की शक्ति होती है, इसलिए एक अर्थ में लोगों का ही शासन होता है लोकतंत्र। 1931 में यंग इंडिया पत्रिका में गांधी जी ने लिखा कि मैं ये विचार सहन नहीं कर सकता। इससे आपको एक जानकारी और मिल रही है कि यंग इंडिया किसकी है, तो ये गांधी जी की एक पत्रिका है। इन्होंने क्या लिखा कि मैं यह विचार सहन नहीं कर सकता कि जिस आदमी के साथ पास संपत्ति हो वह ही वोट दे सकता है, वोट सभी को समान रूप से देना चाहिए। सफरेज मूवमेंट का संबंध वोट देने के अधिकार से था, तो यहां से प्रश्न बन सकता है। इसमें महिला मताधिकार को ध्येय बनाया गया। अमेरिका में औरतों को वोट देने का अधिकार कब मिला? 1920 में। इसके पहले महिलाएं वोट नहीं दे सकती थी। इंग्लैंड में कब मिला? तो 1928 में। आगे बात करते हैं चैप्टर नंबर चार की, लोकतांत्रिक सरकार के मुख्य तत्व। तो दक्षिण अफ्रीका एक ऐसा देश है जहां कई प्रजातियों के लोग रहते हैं। दक्षिण अफ्रीका पहले रंग भेद कानून से शासित था। रंग भेद का मतलब है कि गारे, गोरे और काले का भेद है ना, त्वचा के आधार पे भेदभाव करना। अश्वेत लोगों को वोट देने का अधिकार नहीं था जो श्वेत नहीं थे। दक्षिणी पश्चिमी हिस्से में एक शहर था सोवेटो, जहां सिर्फ अश्वेत लोग ही रहते थे। अब बात करें अगर हम श्वेत लोगों की, तो श्वेत लोगों की भाषा अफ्रीकांस थी, जिसे सीखने के लिए अश्वेत लोगों पर जोर डाला जाता था। अश्वेत अपनी भाषा जुलू सीखना पसंद करते थे। हेक्टर एक क्रांतिकारी था जो अपने सहपाठियों के साथ मिलकर अफ्रीकांस सीखने का विरोध कर रहा था। हेक्टर को 30 अप्रैल 1976 को गोली मार दी गई, ये आपको ध्यान रखना है।
तो हेक्टर को गोली कब मारी गई, अगर आपसे ऐसे प्रश्न पूछे तो 30 अप्रैल 1976। अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस और उनके जाने माने नेता नेल्सन मंडेला ने रंगभेद के खिलाफ बहुत लंबे समय तक संघर्ष किया। उन्नीस सौ चौरानवे में उन्हें सफलता मिली और दक्षिण अफ्रीका एक लोकतांत्रिक देश बना। कावेरी नदी का विवाद, ये प्रश्न पूछा गया है दो से तीन बार कि कावेरी नदी का विवाद किन किन राज्यों के मध्य में है, तो ये कर्नाटक और तमिलनाडु राज्य के मध्य में है। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि मेटूर बांध किस राज्य से संबंधित है, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात। तो आपको ध्यान रखना है ये तमिलनाडु से संबंधित है। कर्नाटक का कृष्णा सागर बांध कावेरी नदी के ऊपरी छोर पर है। आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि कृष्णा सागर बांध किस नदी के ऊपरी छोर पर है, तो ये कावेरी नदी के ऊपरी छोर पर है। तमिलनाडु का मेटूर बांध जो है ये निचले छोर पर है। मेटूर बांध में पानी तभी भरा जा सकता है जब कृष्णा सागर बांध से पानी छोड़ा जाए। तो ये इतनी जो पॉइंट लिखे हुए हैं इससे आपसे एक प्रश्न पूछ सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है या सही विकल्प को पहचानिए। लोकतांत्रिक सरकार के मुख्य विचारों में एक है उसका न्याय एवं समानता के प्रति वचनबद्धता, मतलब जो भी होगा वो सभी के लिए समान होगा। ये है लोकतांत्रिक सरकार का एक विचार, उसी में से कहा जा रहा है न्याय एवं समानता के प्रति वचनबद्धता। चैप्टर नंबर पांच है पंचायती राज। ग्राम सभा एक पंचायत के क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्कों की सभा होती है। उसमें सिर्फ एक गांव हो या एक से ज्यादा गांव हो, ऐसा कोई भी व्यक्ति जिसकी उम्र 18 वर्ष या उससे ज्यादा हो, जिसे वोट देने का अधिकार प्राप्त हो, वह ग्राम सभा का सदस्य होता है। साथ ही साथ उसका मतदाता सूची में नाम हो। ग्राम पंचायत का एक सचिव होता है जो ग्राम सभा का भी एक सचिव होता है। यहाँ से प्रश्न पूछा गया है। सचिव का चुनाव नहीं होता है, उसकी नियुक्ति सरकार द्वारा की जाती है। एक ग्राम पंचायत कई वार्डों में बटी हुई होती है। ग्राम पंचायत के कार्य में सड़कों, नालियों, स्कूलों, भवनों का निर्माण, रख रखाव, स्थानीय कर लगाना और इकट्ठा करना, गांव के लोगों के रोजगार, गांव के लोगों को रोजगार देने संबंधी सरकारी योजनाओं को लागू करना। तो यहाँ से प्रश्न पूछा गया है कि ग्राम पंचायत का कौन सा कार्य है या कौन सा कार्य नहीं है। ग्राम पंचायत की आमदनी के स्रोतों में घरों एवं बाजारों पर लगाए जाने वाले कर से मिलने वाली राशि, विभिन्न सरकारी विभागों द्वारा चलाई गई योजनाओं को राशि जो जनपद एवं जिला पंचायत द्वारा आती है और समुदाय के लिए, समुदाय के काम के लिए मिलने वाला दान। पंचायत के तीन स्तर होते हैं। पहला स्तर है ग्राम पंचायत, फिर विकास खंड, तीसरा है जिला पंचायत या जिला परिषद कहते हैं। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कितने स्तर होते हैं, तीन, ग्राम पंचायत, दूसरा विकास खंड, तीसरा जिला पंचायत कहें या जिला परिषद कहें। विकास खंड को हम जनपद पंचायत या पंचायत समिति कहते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपकी परीक्षा के लिए।
यहाँ ध्यान देने योग्य बात क्या है कि पंचायत समिति की मदद से जिला परिषद सभी पंचायत में आवंटित राशि के वितरण की व्यवस्था करती है। सचिव का काम क्या है? तो सचिव का काम है ग्राम सभा एवं ग्राम पंचायत की बैठक बुलाना, जो भी चर्चा एवं निर्णय हो उनका रिकॉर्ड रखना। अध्याय छः, गांव का प्रशासन। भारत में छह लाख से भी ज्यादा गांव है। एक निश्चित क्षेत्र अधिकार में थाना कार्य करती है और वह क्षेत्र थाने के नियंत्रण में होता है। यहां से आपसे प्रश्न पूछा गया है। जमीन को नापना और उसका रिकॉर्ड रखना किसका कार्य होता है? तो ये पटवारी का प्रमुख कार्य होता है। ठीक है, अब यहाँ पे इनको अन्य नामों से भी हम जानते हैं पटवारी को, कहीं लेखपाल कहते हैं तो कहीं कानूनगो भी कहते हैं, और कहीं कहीं लेखपाल और कानूनगो का पद अलग अलग भी होता है। तो ये ध्यान रखिएगा, इतने फैक्ट आपको पता होना चाहिए, कैसे भी प्रश्न आ जाए। हालांकि कभी ऐसा विवादित प्रश्न नहीं आएगा कि तीनों ऑप्शन दे दे, अगर पटवारी देगा तो लेखपाल नहीं देगा, लेखपाल देगा तो पटवारी नहीं देगा, ध्यान रखिएगा। आमतौर पर पटवारियों के पास खेत नापने के अलग अलग तरीके होते हैं। कई जगहों पर वह लंबी लोहे की जंजीर का इस्तेमाल भी करते हैं। तहसीलदार के दफ्तर में जमीन से जुड़े विवाद मामले सुने जाते हैं, विवाद के मामले सुने जाते हैं। हिंदू अधिनियम धारा 2005 के तहत पुत्री को भी जमीन समान रूप से अधिकार प्रदान किया गया। तो आपसे पूछ सकता है किस अधिनियम के अंतर्गत ये बात कही गई है कि पुत्री को भी जमीन में समान अधिकार है, तो हिंदू अधिनियम धारा 2005। अध्याय सात, नगर प्रशासन। नगर प्रशासन चल, चलाने वाले संस्थान को हम क्या कहते हैं? नगर निगम कहते हैं। छोटे जो कस्बे होते हैं वहां पे क्या होता है? तो नगर पालिका होती है। ठीक है, आप में से बहुत लोग जुड़े होंगे, कहीं नगर पालिका होगी, कहीं गांव होगा, तो कहीं नगर निगम होगा। शहर को अलग अलग वार्डों में बांटा जाता है और हर वार्ड से एक पार्षद का चुनाव होता है। आयुक्त और प्रशासनिक कर्मचारियों के सरकार के द्वारा नियुक्त की जाती है, जबकि पार्षद निर्वाचित होता है। ये ध्यान रखिएगा, पार्षद निर्वाचित होता है, इसका निर्वाचन होता है। आयुक्त और प्रशासनिक जो कर्मचारी हैं इसकी नियुक्ति सरकार करती है। नगर निगम को संपत्ति कर से केवल 25-30% पैसा ही आता है। उन्नीस सौ चौरानवे में सूरत शहर में भयंकर प्लेग फैला था। सूरत भारत के सबसे गहन गंदे शहरों में से एक था। प्लेग कैसे फैलता है? तो प्लेग हवा के जरिए फैलता है। सूरत के करीब तीन लाख से अधिक लोगों ने शहर को छोड़ दिया था। वर्तमान समय में चंडीगढ़ के बाद भारत के सबसे साफ शहरों में दूसरा स्थान सूरत है। तो ये मतलब ये एनसीईआरटी कह रही है, अगर करंट अफेयर्स में कुछ अपडेट हुआ है तो ये डिपेंड करेगा कि आयोग मेरे हिसाब से तो एनसीईआरटी वाला ही मानेगा, अगर कोई अपडेट हुआ है तो वो अभी एनसीईआरटी में अपडेट नहीं किया गया है। ग्रामीण क्षेत्रों में आजीविका, तो कलपट्टू जो है ये तमिलनाडु में समुद्र तट के स्थित एक गांव है। कलपट्टू एक गांव का नाम है। हमारे देश के ग्रामीण परिवारों में से करीब 40% लोग क्या है, मजदूर हैं। एक गांव है जिसका नाम है चिजामी, यह नागालैंड के फेक जिले में है। इस गांव में रहने वाले लोग चखे संघ समुदाय के हैं। ये सीढ़ी नुमा खेती करते हैं। इसका मतलब होता है कि पहाड़ की ढलाऊ जमीन को छोटे छोटे सपाट टुकड़ों में बांट दिया जाता है। ये चावल की खेती के लिए सबसे अच्छा है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चिजामी के लोगों के पास अपने अपने खेत हैं, लेकिन वे इकट्ठे होकर एक दूसरे के खेतों में भी काम करते हैं। भारत में प्रत्येक पांच ग्रामीण परिवारों में से लगभग दो परिवार खेतिहर मजदूरों के हैं। भारत में केवल बीस प्रतिशत किसान ही बड़े किसानों की श्रेणी में आते हैं। पुदुपेट पुदुपेट के लोग मछली पकड़कर अपनी आजीविका चलाते हैं। शहरी जीवन में आजीविका कैसी होती है? तो भारत में पाँच हज़ार से ज़्यादा शहर हैं और सत्ताईस महानगर हैं। ये डेटा एनसीईआरटी का है, तो आप इसी हिसाब से आंसर करिएगा आप, ठीक है, जो लिखा है वही। अहमदाबाद में सर्वेक्षण में पाया गया कि काम करने वालों में से बारह प्रतिशत लोग सड़कों पर काम कर रहे थे। कितने प्रतिशत लोग? तो बारह प्रतिशत लोग सड़कों पर काम कर रहे थे। लेबर चौक क्या होता है? तो लेबर चौक का तात्पर्य होता है जहां मजदूर इकट्ठे होकर मजदूरी के मतलब मजदूरी के लिए एक इंतजार कर रहे हो कि वहां से आपने देखा होगा कि शहरों में भी एक अड्डा होता है जहां पे सारे लेबर मिस्त्री इकट्ठा होते हैं, वहां से आप ला सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हुई है, ठीक है। मजदूरी जो है अपने इंतजार में। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक नहीं किया अभी तक कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसा लगा। और मिलते हैं अगली क्लास में। इसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को भी आपको सॉल्व कराया जाएगा कि किस तरीके से सीटेट में सोशल साइंस पेपर टू में क्वेश्चंस को पूछा गया है। Thank you so much. आपकी परीक्षा के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।